विनेश फोगाट और संगीता फोगाट की वाइलल हो रही तस्वीर का क्या है सच इस पर यकीन करने से पहले देख ले ये रिपोर्ट देश की राजधनी दिल्ली में रविवार 28 मई को भारत्य कुष्टी संग के अध्यक्ष ब्रिज भूशन के खिलाफ कारवाई की मांग को लेकर धरने पर वैठे पहलवानों और दिल्ली पुलिस के बीच जोरदार दंगल देखनी को मिला पहलवानों ने संसत भबन की और मार्च का एलान किया तो दिल्ली पुलिस ने उन्हें जाने की इजादत नहीं दी इस दोरां बजरंग पुनिया बिनेश फोगाट साक्षी मलिक सहित कई पहलवानों को पुलिस ने हिरासत में ले लिया पुलिस और पहलवानों के बीच हुई इस गुत्थम गुत्था की वीडियोज आपने भी जरूर देखे होंगे लेकिन इस बीच हैश्टेग रेसलर्स प्रोटेस्ट के साथ एक फोटो जम कर वाइरल हो रही है इसे लेकर कई तरह के दावे किया जा रही है आखिर इस तस्वीर की क्या सच्चाई है चलिए जानते हैं वाइरल हो रही तस्वीर में विनेश फोगाट और संगीता फोगाट पुलिस बैन में बैठी हुई नजर आ रही है ये तस्वीर हिरासत के बाद की है लेकिन इस तस्वीर में दौनों बैने हस्ती हुई दिखाई दे रही है सोशल मीडिया पर इस फोटो के वाइरल होने के बाद पहलवानों को ट्रोल किया जो आ रहा है एक यूजर ने फोटो का एक कोलाज बना कर ट्वीट किया जिसके एक हिस्से में दौनों बैने जमीन पर लेटी हुई नजर आ रही है वहीं दूसरे हिस्से में पुलिस बैन में बैठे मुस्कुराते हुए नजर आ रही है यूजर ने इसे शेर करते होई लिखा क्या Sports Federation of India acting classes भी देती है जब इसकी परताल की गई तो ये पाया गया कि असल में इस फोटो में दौनों बेहने मुस्कुरा नहीं रही है बलकी एक application की मदद से फोटो को edit कर विनेश संगीता को मुस्कुराता हुआ दिखाया गया है दोनों तस्वीरे आप देख सकते हैं यानि वाइरल हो रही ये फोटो फेक है वहीं कॉंग्रेस ने भी इसे लेकर बीजेपी को घेरने की कोशिश की कॉंग्रेस प्रवक्ता अलकालामा ने प्रेस कॉंफरेंस कर बीजेपी पर निश्वाना साधा और कहा कि देश की बेटियों की छबी खराव करने की बीजेपी की साजिश नाकाम इस दोरान अलकालामा ने दिखाया कि कैसे इन फोटो का इस्तिमाल गलत तरीके से किया गया आप भी देखिए वहाँ पर तस्वीरों से छेचार करके उनके चेहरों को बदल कर मुस्कुराते हुए दिखाया गया और भाजपा के बड़े नेताओं भाजपा इटिसल और माफी चाहूंगी कुछ पत्रकारों ने भी इन तस्वीरों को जो फर्जी हैं फेक हैं उन्हें दिखा कर हमारी खिलाडियों की चवी को धुमल करना चाहा वहीं रैसलर बजरंग पूनिया ने भी इसे लेकर ट्वीट किया है और जूटी फोटो शेर करने वालों को चेताब नी दी है पूनिया ने ट्वीट करते हुए लिखा आईटी सेल वाले ये जूटी तस्बीर फैला रहे हैं हम ये साफ कर देते हैं कि जो भी ये फर्जी तस्बीर पोस्ट करेगा उसके खिलाफ शुकायत दर्ज की जो आएगी इस ख़बर में फिल हाल इतना ही ताजा अपडेट के लिए बने रही वन इंडिया हिंदी के साथ